तो कैसे आप सभी, आई होप आप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको इस digital multimeter को कैसे चलाना होता है वो सिखाने वाला हूँ। फ्रेंड अगर आज तक आपने किसी भी मल्टीमीटर को चलाना नहीं सीखा है, इसको भी नहीं, तो भी इस वीडियो को देख के आप किसी भी मल्टीमीटर को चलाना बहुत आसानी से सीख जाइएगा, क्योंकि फ्रेंड मैं आज की इस वीडियो में आपको जीरो लेवल से सिखाने वाला हूँ। तो प्लीज़ आज की इस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और आपने कर रखा है तो थैंक यू सो मच. चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले
पहले हम इस प्रोब की बात करते हैं कि आपको इन प्रोब को कहाँ लगाना है, इन चारों सेट में से। तो फ्रेंड देखिए, सबसे पहले जो ब्लैक प्रोब होता है उसको हमेशा कॉमन में लगाया जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ कॉमन लिखा हुआ है, तो आपका कोई सा भी मल्टीमीटर हो, चाहे ए है या कोई भी, आप इसमें भी देख सकते हैं यहाँ एक कॉमन है। तो हर एक ब्लैक प्रोब को हमेशा कॉमन में लगाया जाता है, तो आपको ब्लैक को कॉमन में लगाना है। अब रेड की बात करते हैं फ्रेंड, आपको रेड कहाँ लगाना है। तो फ्रेंड देखिए, सबसे पहले आपको रेड इसमें लगाना है, इसमें आपको वोल्ट, ओम और इसी कैपिटल चेक करने का ऑप्शन दिया हुआ है। उसके आगे बताऊंगा आपको कौन सा चीज़ चेक करने के लिए कहाँ प्रोब को लगाना होता है। तो सबसे पहले आपको इसको लगाना है। उसके बाद फ्रेंड चलिए सबसे पहले इस सेक्शन से शुरू करते हैं। तो ये कौन सा सेक्शन है, तो फ्रेंड डीसी वोल्टेज का है। अब मुझे कैसे पता चला, तो आप देख सकते हैं यहाँ भी लिखा हुआ है, भी का मतलब हमेशा वोल्ट होता है, और उसके बाद यहाँ डीसी का सिंबल है, ये डीसी का सिंबल और एसी का है। तो सबसे पहले हम लोग दो इस पर चेक करते हैं। तो मैं इसको ऑन करता हूँ, ये ऑन यहाँ से होता है। तो सबसे पहले फ्रेंड यहाँ आप 200 मिली डीसी वोल्ट को चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई मिली वोल्टेज का सोर्स है तो आपको चेक करना है तो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। और से मेरे पास अभी कोई मिली वोल्ट का सोर्स नहीं, इसलिए मैं आपको ये चेक करके नहीं दिखाऊंगा। उसके बाद फ्रेंड आपको अगर 2 वोल्ट तक चेक करना है तो आप इस पर चेक कर सकते हैं, और 2 वोल्ट के ऊपर चेक करना चाहते हैं तो इस पर चेक नहीं होगा, उसके लिए आपको 20 वोल्ट डीसी पे लगाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ 20 वोल्ट डीसी पे लगा दिया। अब चलिए इन दोनों प्रोब को इसमें लगाते हैं। तो एक मिनट फ्रेंड्स, तो मैं इसको लगा के चेक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें 5.8 वोल्ट है। अगर मैं इसको उल्टा लगाऊँ तो यहाँ निगेटिव का साइन आ जाएगा, आप देख सकते हैं। तो आप इस तरह से डीसी वोल्ट को चेक कर सकते हैं। अगर आपको 20 के ऊपर वोल्ट चेक करना है तो आप 200 पे लगाइए, और उससे भी ज़्यादा चेक करना है तो आप 1000 पे लगाइए। फ्रेंड डीसी के बाद आप देख सकते हैं यहाँ एसी का सेक्शन है, क्योंकि आप पढ़िए यहाँ वोल्टेज लिख के एसी का साइन है। और फिर आप इसके डिस्प्ले पर देखिएगा तो यहाँ डीसी भी लिखा हुआ है, यहाँ वोल्ट भी लिखा हुआ है। उसके बाद मैं एसी में करूँगा तो ये देखिए एसी लिख के वोल्ट हो गया, मतलब यहाँ एसी का वोल्टेज चेक होगा। तो फ्रेंड अगर आपको 200 मिली वोल्ट एसी का चेक करना है तो आप यहाँ लगाइए, तो आपको दिख रहा है 200 मिली वोल्ट। उसके बाद अगर आपको कहीं 2 वोल्ट एसी का चेक करना है तो आप यहाँ लगाइए, और 2 वोल्ट के ऊपर चेक करना है तो आप यहाँ लगाइए, नहीं तो 200 लगाइए। या आपको अगर घर का मेन लाइन का बोर्ड चेक करना है तो आपको साढ़े सात सौ वोल्ट पे लगाना होगा। और से फ्रेंड एसी में ज़्यादा यही यूज होता है। तो मैं यहाँ इसको चेक करता हूँ, देखते हैं चेक कर पाता है कि नहीं। तो एक मिनट फ्रेंड्स, तो फ्रेंड देख सकते हैं 238 वोल्ट आ रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट, देखिए दो सौ अड़तीस वोल्ट, मतलब हमारा जो वोल्टेज है बिल्कुल सही है। तो फ्रेंड इस सेक्शन में आप एसी वोल्ट को बहुत आराम से चेक कर सकते हैं, आपको कहीं चेक करना। तो फ्रेंड आप जान गए एसी वोल्ट को क्या चेक करना होता है इस मल्टीमीटर में। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ hFE सेक्शन है, तो ये मल्टीमीटर में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, बहुत से भाई इस पर कमेंट भी करते हैं। तो फ्रेंड मैंने इस पर अलग से एक वीडियो बना रखी है कैसे hFE सेक्शन काम करता है, इसका क्या काम होता है। और आपने नहीं वीडियो देखा है तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, जाके जरूर देखिए। आज की इस वीडियो में आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत से भाई उस वीडियो को देख लिए होंगे, तो मैं यहाँ बनाऊंगा बताऊंगा तो बोर हो गए और वीडियो को स्किप करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फिर इस मल्टीमीटर में आपको एक नया फंक्शन देखने को मिलता है, तो आप देख सकते हैं एफ लिख के कुछ है। तो फिर ये क्या है, तो फिर इससे आप किसी भी तरह के कैपिटल की एथी चेक कर सकते हैं, यू एफ एन एफ कि ये कितने एथी माइक्रोफेट का है, कितने एथी का है, मतलब वैल्यू का है। तो इसको क्या चेक करना होता है, तो सबसे पहले आपको इसको लगाना है। तो फिर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ क्या है, ट्वेंटी एन, मैं दिखाता हूँ एक मिनट। तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी एन है, फिर दो सौ एन, फिर दो ही दो म्यू एफ, उसके बाद बीस म्यू एफ और दो एम एफ। तो ये कैसे चेक करना है, तो फ्रेंड अगर आपको जो छोटे कैप्टर होते हैं इस तरह के, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ पी रंग के ये वाले, इसको अगर चेक करना है तो आपको ट्वेंटी एन या दो सौ एन पे चेक करना होता है, क्योंकि ये एन में होते हैं, नैनोफेट में होते हैं। उसके बाद फ्रेंड अगर आपको माइक्रोफेट में किसी कैप्टर को चेक करना है दो माइक्रोफेट तक, तो आपको यहाँ दो माइक्रोफेट के कैप्टर पे लगाना है और उससे ज़्यादा चेक करना है। जैसे मेरे पास यहाँ तीन फैन कैप्टर है फ्रेंड, आप इस पर कोई सा भी कैप्टर चेक कर सकते हैं, चाहे वो एसी हो या डीसी हो, उससे कोई मतलब नहीं है। तो देखिए जैसे मेरे पास यहाँ एक फैन कैप्टर जो फोर म्यू एफ का है, एम एफ डी का मतलब यू एफ का है, तो इसको चेक करने के लिए हमें ट्वेंटी यू एफ पे लगाना होगा। तो मैं चेक करता हूँ एक मिनट फ्रेंड, तो मैं प्रूफ लेता हूँ, तो मैं इसमें लगाता हूँ। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं डायरेक्ट यहाँ रीडिंग नहीं आया। तो मुझे इस मल्टी में एक दिक्कत बेटी लगा, क्योंकि ये जो यदि फैन का जो कैप्टर का रीडिंग है तो टाइम देता है। तो मैं इसको लगाता हूँ, देखिए तो कितना रीडिंग आता है, मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट। तो फ्रेंड देखिए यहाँ फोर पॉइंट सेवनटीन है, तो ये कितना एम एफ डी का था, फोर का, मतलब जो हमारा कैप्टर है बिल्कुल सही है। उसके बाद फ्रेंड मेरे पास यहाँ एक और है थ्री पॉइंट फिफ्टीन का, मैं आपको दिखाता हूँ, एक तीन का है, तो इसको चेक करते तो कितना दिखाता है, एक मिनट मैं लगाता हूँ और थोड़ा वेट करते हैं। तो एक मिनट फ्रेंड्स, तो फ्रेंड देख सकते हैं इसमें कोई एथी नहीं है, मतलब एक कैप्टर हमारा ख़राब हो चुका है। तो ये देख सकते हैं कि कैसे इसमें चेक कर दिया। उसके बाद फ्रेंड एक और मेरे पास यहाँ टू पॉइंट फाइव का आप देख सकते हैं, तो इसको चेक करते हैं इसमें कितना एम एफ डी बचा हुआ है, मतलब यू एफ बचा हुआ है। तो मैं चेक करता हूँ एक मिनट, वेट करते थोड़ा सा। तो फ्रेंड देखिए इसमें सिर्फ वन यू एफ ही बचा हुआ है। ये है कितने का, टू पॉइंट फाइव का, पर है इसमें वन, मतलब हाँ जो एक कैप्टर है वीक हो गया है। अब यहाँ अगर डी सी कैप्टर चेक करते तो डी सी कैप्टर चेक होता है कि नहीं, देखिए तो ये कितने यू एफ का है फ्रेंड, तो फ्रेंड ये four point four seven U F का, वही फाइव आप समझ सकते हैं। तो मैं चेक करता हूँ, तो एक मिनट फ्रेंड, तो टाइम वेट करते हैं।
देखिए यहाँ five almost four point nine है, तो मतलब हल्का ही ज़्यादा दिखाता है, तो उतना चलता है फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं है। तो मतलब हाँ ये कैपिटल है बिल्कुल सही है। तो फ्रेंड इसमें मुझे सिर्फ एक प्रॉब्लम लगा क्योंकि ये जो कैपिटल है थोड़ा देर रहता है। और फ्रेंड कैपिटल चेक करने के लिए आपको इसी एच में प्रोब लगाना होगा लाल वाला। और फ्रेंड इसके बाद आपको ए सी ampere देखने को मिलता है। तो फ्रेंड ए सी ampere चेक करने के लिए आपको इस रेड प्रोब को यहाँ से हटा के यहाँ ट्वेंटी वो तक लगाना है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ ट्वेंटी पे आप लगा दिए। अब अगर आपको ampere चेक करना सीखना है तो मैंने उस पर भी अलग से एक वीडियो बना रखी है, मैं इस वीडियो में नहीं बताऊँगा। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, जाके जरूर देखिए, मैंने वहाँ बहुत अच्छी तरह समझाया है। फ्रेंड मैंने उस वीडियो में सिर्फ डीसी के ampere चेक करना सिखाया था, लेकिन एसी के ampere भी और ही चेक होते हैं। अगर आपको एसी के दो मिली ampere चेक करना है तो आप यहाँ लगाइए, और उससे ज़्यादा चेक करना है तो आप यहाँ दो बीस मिली ampere लगाइए, और उससे भी ज़्यादा चेक करना है तो आप दो सौ और या बीस ampere पर लगाइए। तो इस तरह आप एसी के ampere चेक कर सकते हैं। फ्रेंड आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ एसी का ampere लिख के यहाँ डीसी बना हुआ है। आप देखिए यहाँ डीसी का सिंबल है, यहाँ एसी का सिंबल है, और यहाँ लिख भी दिया डीसी ampere. और मैं एसी बताऊँ तो एसी ampere है। तो मैंने बता दिया पहले, मैंने अलग से एक वीडियो में रखी है, मैंने इस पर बताया था, लेकिन चेक करने का तरीका दोनों का एक ही होता है, तो आप उसको वीडियो देख लीजिए, आप सीख जाइएगा। उसके बाद फिर ओ ऐसी मेन ऐसी पे आते हैं। हर एक मल्टी में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला फंक्शन होता है क्वान्टिटी मोड। फ्रेंड अगर ये मल्टीमीटर नहीं हो तो हम किसी भी चीज़ को चेक नहीं कर सकते, क्योंकि किसी भी कंपोनेंट को हमें चेक करना होता है तो आप क्वान्टिटी मोड पे लगा के चेक करते हैं। तो मैं एक मिनट फ्रेंड, इस प्रोब को आपको यहाँ लगाना है जो आपका ओम मोड है। देखिए मैं चेक करता हूँ तो आप देख सकते हैं हाँ। तो अब मुझे कोई रजिस्टेंस को चेक करना है, जैसे इस रजिस्टेंस को मुझे चेक करना है कितनी वैल्यू का है, तो मैं चेक करता हूँ एक मिनट। तो मैं देख सकते हैं ये फोर्टी सेवन ओम का रजिस्टर है, ये फोर्टी सेवन ओम का है भी। अब मुझे किसी और रजिस्टेंस को चेक करना हो, जैसे मेरे पास एक और है तो मैं इसको चेक करता हूँ तो ये कितना ओम का है, तो अपन देख सकते हैं सात सौ ओम का है, मतलब ये वन के कहता पर सात सौ दिखाया तो हल्का बीक हो गया है। तो अपन इस तरह आप इस क्वांटिटी मोड को भी चेक कर सकते हैं। किसी भी कंपोनेंट को चेक करना है तो आप यहाँ लगाइए और यहाँ प्रोब को लगाइए, आप फिर चेक कर सकते हैं। और फिर इसमें एक लाइट भी जलता है, आप देख सकते हैं, मैं जाता हूँ तो ये लाइट जल रहा है। उसके बाद फिर इसके लास्ट फंक्शन पे आते हैं। इसका लास्ट फंक्शन आपका ओम्स मोड है, मतलब रजिस्टेंस को चेक करने वाला। तो सबसे पहले यहाँ 200 ओम दिया हुआ है और आपके दो कोई भी रजिस्टेंस है वो 200 ओम का है और आपको चेक करना है तो आप यहाँ लगा के चेक कर सकते हैं, और प्रोब यही रहेगा जो वोल्टेज पर आता है। उसके बाद आपको 2 किलो ओम का ऑप्शन दिया हुआ है, देखिए आपको दिखाता हूँ। तो देखिए 2 किलो ओम है, उसके बाद 20 किलो ओम है, फिर 200 किलो ओम है, फिर आपका 2 मेगा ओम है, फिर 20 और फिर 200 है। जो आपके इस तरह के मल्टीमीटर होते हैं इसमें सिर्फ 2 मेगा ओम तक ही चेक कर सकते हैं, पर इसमें आप 200 मेगा ओम तक चेक कर सकते हैं। तो फिर इससे आप किसी इस मल्टीमीटर को बहुत आसानी से चला सकते हैं, आप समझ ही हो गए। और फिर इसमें एक और बहुत अच्छा फंक्शन है, आप ये ऑटो पावर ऑफ आता है, मतलब आप छोड़ दिए ऑन करके ऑटोमेटिक। मुझे लगता है आप सीख गए कैसे मल्टीमीटर को चलाया जाता है इस मल्टीमीटर को। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
तो फ्रेंड चलिए मिलते हैं, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।